सब्सक्राइब करें सिटी न्यूज जारकन वपाएं जारकन की तमाम खबरें नमस्कार आप देखरें सिटी न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचरज रंका प्रखंड के रंका पंचायद के मुख्या सवीता देवी और उनके पती समा सेवी राजेश कुमार मदेश्या के द्वारा रंका पंचायद धवन में अपने निजी खर्ष से 500 लोगों के बीच कंबल का वित्रण किया गया इस संबन में बता दे चले कि रंका प्रखण में इन दिनों ठंड का प्रकोप काफी बढ़ गया है जिसको लेकर गरीब के पास कमबल कम पड़ जा रहे हैं जिससे देखते हुए मुख्या सवीता देवी और उनके पती राजेश कुमार मुधेशा के दौरा लोगों को बुला कर रंका पंचायद भवन में 500 लोगों को कमबल वित्रण किया गया इसमन्द में मुक्या जन्प्रतिनी धी राजेश कुमार मुदेशा ने बताई कि रंका पंचायत के बारे में मुक्या सवीता देवी के द्वारा हमेशा लोगों के विकास के बारे में सोचा करती है जो उनके द्वारा ठंड को देखते हुए 500 कंबल के बीच कंबल का वितरन किया जा रहा है उन्होंने बताए कि और जुरतमन्द लोगों के बीच ठंड को देखते हुए कंबल का वितरन किया जाएगा इस मौके परवाट सदसो पेंद्र चंद्रवंशी मनोच कुमार रवी संतोष चंद्रवंशी और काफी संख्या में कंबल लेने पहुचे ग्रामेर उपस्त थे